Hello friends, welcome to SirfStudy. आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी SirfStudy फैमिली में। जैसा कि हमने इससे प्रीवियस लेक्चर में जो हमारा ट्वेल्थ नंबर का लेक्चर था उसके अंदर कवर किया था भारत में बोले जाने वाली प्रमुख भाषाएं और विश्व में बोले जाने वाली दस प्रमुख भाषाएं, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा बोली जाती है। उसके अंदर हमने प्राइमरी लैंग्वेज भी देखी थी और सेकेंडरी लैंग्वेज के अकॉर्डिंग जो उनका क्रम है वो डिस्कस किया था। आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे भाषा परिवार। जैसा कि मैंने उस वीडियो के अंदर भी बताया था, लगभग सात हज़ार एक सौ ग्यारह भाषाएँ बोली जाती हैं विश्व में, जिनमें से प्रमुख हमारी तीन हज़ार है। मतलब कि तीन हज़ार भाषाओं में से भी तेरह भाषा परिवार में उन्हें डिवाइड किया गया है, ठीक है। यदि बात करें कुल मातृभाषा भारत के अंदर, तो भारत के अंदर लगभग दो सौ सत्तर मातृभाषाएं बोली जाती हैं, जिसमें जिनमें से हमारी एक सौ इक्कीस प्रमुख मातृभाषाएं हैं, ठीक है। उन एक सौ इक्कीस प्रमुख मातृभाषाओं में से भी हमारी बाईस तो आप हम जानते हैं कि हमारी जो अनुसूची आठ है उसके अंदर वर्णित है। उसके अलावा जितनी भी हमारी भाषाएं हैं वो सारी हमारी गैर अनुसूचित हैं, ठीक है। लेकिन यदि जैसा कि हमने यहाँ पे मेंशन किया है, विश्व की लगभग तीन हज़ार जो प्रमुख तीन हज़ार हैं उनमें हमारा जो पूरा भाषा परिवार है वो वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। जिसमें भारत में चार भाषा परिवार हैं प्रमुख जो भा, हम भारत के अंदर यूज करते हैं। जैसे भारोपीय भाषा परिवार है पहला, तिहत्तर परसेंट पॉपुलेशन द्वारा बोले जाता है ये भाषाएं, ठीक है। जैसे द्रविड़ भाषा परिवार है, मतलब पच्चीस परसेंट पॉपुलेशन द्वारा ये द्रविड़ भाषा परिवार की जो भाषाएं हैं वो भी बोली जाती हैं, ठीक है। ऑस्ट्रिक भाषा परिवार की लगभग वन पॉइंट थ्री परसेंट के करीब, ठीक है। फिर आ जाएगा हमारा चीनी तिब्बती भाषा। भाषाएं सबसे ज़्यादा हैं इसके अंदर, लेकिन लोगों द्वारा सबसे कम बोली जाती हैं, ठीक है। तो मतलब कि सबसे पहले बात करें हम भाषा परिवार, ठीक है, तो चार भाषा परिवार, वैसे तो बहुत सारे भाषा परिवार हैं, तेरह भाषा परिवार हैं, लेकिन उनमें से भी चार प्रमुख भाषा परिवार हैं जो जो जिनकी भाषाएं हमारे भारत के अंदर बोली जाती हैं। उनमें से पहला, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो मेंशन है, हमारा पहला है भारोपीय भाषा परिवार या फिर भारत यूरोपीय भाषा परिवार, या इसे एक और नाम से जानते हैं हमारा इंडो आर्यन भाषा परिवार, ठीक है। फिर दूसरा सेकंड है हमारा द्रविड़ भाषा परिवार, ठीक है, जिसके अंदर लगभग पच्चीस परसेंट लोगों द्वारा ये भाषा बोली जाती है। इसके अंदर सत्रह भाषाएं आएंगी, वो देखेंगे हम कौन कौन सी आएंगी, कन्नड़, मलयालम, तमिल, तेलुगु, ये वगैरह वगैरह, ठीक है। यदि बात करें हम थर्ड, तो थर्ड वन है हमारा ऑस्ट्रो ओशियोटिक, ठीक है, तो ऑस्ट्रिक भाषा परिवार के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये भाषा परिवार है तीसरा, लगभग वन पॉइंट थ्री परसेंट द्वारा ये बोली जाती है, इसके अंदर चौदह भाषाएं आएंगी, ठीक है, वो हम आगे देखेंगे। उसके बाद है हमारा चीनी तिब्बती, ठीक है, इसके अंदर सबसे कम लोग बोले बोलते हैं इस भाषा को, लगभग एक परसेंट से भी कम, ठीक है, लेकिन इसके अंदर भाषाएं बहुत हैं, इस भाषा परिवार के अंदर छियासठ भाषा हैं, ठीक है, वो हम देखेंगे भाषाएं, ठीक है। तो हम अब करते हैं इसे डिस्कस। पहला है हमारा सबसे पहले भारोपीय भाषा परिवार, इसे डिटेल में देखते हैं। तो यदि बात करें भारोपीय भाषा परिवार, तो सबसे बड़ा परिवार है हमारे भारत में भी और विश्व में भी, ठीक है। तो यदि बात करें भारोपीय भाषा परिवार के अंदर कुल जो भाषाएं आएंगी वो आएंगी हमारी तेईस भाषाएं, ठीक है, वो तेईस भाषाएँ, कोई भी बड़ी से बड़ी लैंग्वेज जो यूज होती हो, आपने सुना हो जिसके बारे में, वो सारी इसी परिवार के अंदर आ जाएंगी। जैसे आप देख सकते हो हमारी Hindi, Urdu, Sanskrit, Latin, Greek, Spanish, French, Germany, Bangla, Nepali, अंग्रेजी, फिर उत्तर भारत की जितनी भी भाषाएं वो सारी कहाँ हैं, हमारे भाषा जो हमारा भारोपीय भाषा परिवार है उसके अंदर है। ठीक है, यदि बात करें भारोपीय जो हमारी भाषा है इसके अंदर अंग्रेजी भी आ रही है, तो अंग्रेजी की बात करें तो अंग्रेजी सबसे अधिक महाराष्ट्र में बोली जाती है, जबकि एक राज्य हमारा ऐसा भी जिसकी मातृभाषा क्या है, इंग्लिश है, कौन सा, नागालैंड। ठीक है, तो ये देख लिया हमने। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट वन है, हमने देखा कि इसके अंदर कौन कौन सी भाषा आएंगी, Hindi, Urdu, Sanskrit, Latin, Greek, Spanish, French, Germany, Bangla, Nepali, अंग्रेजी और उत्तर भारत की सभी भाषाएं भारोपीय भाषा परिवार के अंदर आएंगी। ठीक है, यदि बात करें इसमें हिंदी हमारी वर्ल्ड में तीसरे नंबर पे है और जो हमारी बांग्ला है वो सातवें नंबर पे है, हमने ये प्रीवियस लेक्चर के अंदर डिस्कस किया था। ठीक है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट भाषा परिवार है द्रविड़ भाषा परिवार। तो दूसरे नंबर पर भारत में यही बोली जाती है पच्चीस परसेंट लोगों द्वारा ये हमारा जो द्रविड़ भाषा परिवार की भाषाएं हैं ये बोली जाती हैं। इसके अंदर यदि बात करें तो कुल भाषाएं आएंगी हमारी सत्रह। ठीक है, जैसे कन्नड़, मलयालम, तमिल, तेलुगु, दक्षिण भारत की सभी भाषाएं इसके अंदर आएंगी। ठीक है, तो दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा जो भाषा बोली जाती है वो द्रविड़ भाषा परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं भारत के अंदर। ठीक है, तो ये देख लिया हमने। उसके बाद यदि नेक्स्ट बात करें तो हमारा आ जाएगा ऑस्ट्रिक भाषा परिवार। तो ऑस्ट्रिक भाषा परिवार में यदि बात करें कितनी भाषाएं हैं तो लगभग चौदह भाषाएं बोली जाती हैं इसमें। ठीक है, जिनमें प्रमुख कौन सी है, संथाली और खासी। ठीक है, तो ये पच्चीस परसेंट द्वारा नहीं, ये बोली जाती है one point one point three percent द्वारा। ये गलत है, यहाँ पे पच्चीस परसेंट नहीं आएगा, वन पॉइंट थ्री। ठीक है, तो वन पॉइंट थ्री परसेंट द्वारा बोली जाती है हमारी कौन सी, ये आ जाएगी ऑस्ट्रिक भाषा परिवार। ठीक है, तो ऑस्ट्रिक भाषा परिवार के अंदर कौन कौन सी आ जाएंगी हमने देख लिया, कन्नड़, मलयालम, तमिल, तेलुगु, दक्षिण भारत की सभी भाषाएं, लगभग सत्रह भाषाएं इस, इस ऑस्ट्रिक भाषा परिवार के अंदर आती हैं। ठीक है, वो द्रविड़ भाषा परिवार के अंदर आएंगी। ठीक है, तो ये तो ऑस्ट्रिक भाषा परिवार की बात करें तो वन पॉइंट थ्री परसेंट आएंगी। यदि ऑस्ट्रिक भाषा परिवार की भाषाओं की बात करें तो कौन कौन सी है, हमने देखा संथाली और खासी, ये प्रमुख है। ठीक है, वो था पच्चीस परसेंट जो है वो यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया पच्चीस परसेंट की वजह से, पच्चीस परसेंट जो है वो आएगा हमारा पीछे प्रीवियस, मतलब द्रविड़ भाषा परिवार पच्चीस परसेंट द्वारा बोली जाती है, जिसके अंदर सत्रह भाषाएं आती हैं। ठीक है, और ऑस्ट्रिक भाषा परिवार की जो भाषाएं हैं वो वन पॉइंट थ्री परसेंट लोगों द्वारा बोली जाती हैं, इसके अंदर संथाली और खासी ये प्रमुख भाषाएं हैं इसकी। ठीक है, फिर उसके बाद हमारा लास्ट बनाता है, लास्ट है हमारा चीनी तिब्बती। चीनी तिब्बती भाषा परिवार सबसे ज़्यादा भाषाएं इसी के अंदर है, लगभग छियासठ भाषाएं बोली जाती हैं इस भाषा परिवार के अंदर। लेकिन भारत में जो इसका यूज है बहुत ही कम है, मतलब कि चीनी तिब्बती भाषा परिवार के अंदर जो छियासठ भाषाएं उनमें से बस बोडो, मणिपुरी, गोरो, लेप्चा, डाफला, ये पर ये जो भाषाएं हैं ये हमारे भारत में यूज होती हैं और लगभग पॉइंट सेवन परसेंट द्वारा ये बोली जाती हैं। ठीक है, तो ये हमने देखा भाषा परिवार कितने, चार भाषा परिवार देखे, कौन कौन से, भारोपीय भाषा परिवार जो कि तिहत्तर परसेंट लोगों द्वारा बोली जाती है, इसके अंदर तेईस भाषाएं हैं, जिसमें जैसे कि Hindi, Urdu, Sanskrit, Latin, Greek, Spanish, French, Germany, Bangla, Nepali, अंग्रेजी, उत्तर भारत की सभी भाषाएं। उसके बाद हमने नेक्स्ट देखा द्रविड़ भाषा परिवार की ठीक है, भारोपीय हो गया। फिर द्रविड़ भाषा परिवार की, द्रविड़ भाषा परिवार के अंदर यदि बात करें हम तो सत्रह भाषाएं आएंगी और जैसे कन्नड़, मलयालम, तमिल, तेलुगु, दक्षिण भारत की सभी भाषाएं पच्चीस परसेंट लोगों द्वारा बोली जाती हैं। उसके बाद हमने थर्ड देखा ऑस्ट्रिक भाषा परिवार, जिस जो वन पॉइंट थ्री परसेंट लोगों द्वारा बोली जाती है, जो कि जिसके अंदर हमारी चौदह भाषाएं आएंगी, जैसे संथाली और खांसी। ठीक है, उसके बाद चौथा था हमारा चीनी तिब्बती भाषा परिवार, जिसके अंदर जो कि पॉइंट सेवन परसेंट लोगों द्वारा बोली जाती है, इसके अंदर छियासठ भाषाएं आएंगी, जैसे कि बोडो, मणिपुरी, गोरो, लेप्चा और डाफला। ठीक है, तो ये हमने देखा भाषा परिवार चार जो प्रमुख वर्ग हैं जो कि हमारे भारत के अंदर बोले जाते हैं वो डिस्कस किए। लेकिन विश्व के अंदर लगभग तेरह भाषा परिवार हैं प्रमुख और तीन हज़ार से ज़्यादा भाषाएं हैं। ठीक है, इससे नेक्स्ट वीडियो हम डिस्कस करेंगे हिंदी भाषा के विकास का क्रम। जैसा कि हमने कुछ ओवरव्यू इसका प्रीवियस लेक्चरों में भी देखा है, संस्कृत सबसे पहले, उसके बाद संस्कृत के बाद हमारी वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, फिर पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट और हिंदी। ये पैंतीस सौ साल का विकास का क्रम है हिंदी का। और हिंदी किस किस से मिलकर बनी है? हिंदी में संस्कृत भी है, प्राकृतिक भी है और फारसी और उर्दू, इसका कॉम्बिनेशन है हमारा हिंदी। ये सब डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।